नमस्कार दोस्तों, PW ONLYIAS पर एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखो, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ से आपको पिछले सालों का जब हम एनालिसिस करते हैं ना, तो 3 से 9 क्वेश्चन का वेरिएशन यहाँ पर सीधा दिखाई देता है। पिछले साल आपको ज्यादा क्वेश्चंस नहीं मिले थे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से, पर 2021 और 20 की बात करें तो 8 से 9 क्वेश्चन, हिस्ट्री की बात नहीं कर रहे हैं, हिस्ट्री में से भी मॉडर्न हिस्ट्री को हम निकाल रहे हैं। तो कुल मिलाकर के बात ऐसी है कि यहां पर हमें उन थीम्स को समझ लेना है जिन थीम्स से क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं। अगर ये चीज समझ गए ना आप, तो मान के चलिए कि बहुत कम एफर्ट्स में आप अच्छा कम अच्छा आउटकम निकाल पाओगे। ठीक है, तो वही चीज हम देख पा देखेंगे यहाँ पर कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि हमें यहाँ पर कवर करने की जरूरत है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहली थीम आपकी आती है that is Indian constitutional development. भाई सीधी बात है, इसमें से तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन हर एग्जाम में मिल जाएंगे। समझ रहे हो बात को? आप उठा करके देखो पूरा एनालिसिस 2023, 22, 21 सब में एक क्वेश्चन तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट में से आपको मिल ही जाएगा। चाहे फिर वो आप देखो कि डिफरेंट एक्ट्स हैं, जैसे आपको पता है कि कंपनी का रूल था 1857 से पहले तक, ठीक है, तो वहां पर आप देख सकते हो 1873 हो, 84 हो, 93 हो, 13, 1833, 1853, या उसके बाद में जो फिर वाइसरॉय का रूल आया या फिर सीधा क्राउन का रूल आया, उसमें भी आप क्या नोटिस करते हो कि जो एक्ट्स आए उनके आधार पर बहुत सारे क्वेश्चन हैं। यहां पर आप देखो कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कब कब डिक्लेयर कर दिया गया, क्वेश्चन आप देखो यहां पर। सिमिलरली मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड 1919 का ये जो एक्ट है ना, ये तो भाई बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यहां पर देख लो, दो एग्जाम्स में regular back to back questions आए हुए हैं। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट में ये जो एक्ट्स है ना, इनको आपको जरूर से पढ़ लेना है भाई, ठीक है। इनमें से क्वेश्चन आते ही हैं। 1813 के चार्टर में से भी क्वेश्चन आया हुआ है। सिमिलरली आप देखोगे कि बहुत सारे जो ये हमारे एक्ट्स हैं ये सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो इनको आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, ठीक है। फिर आगे देखो, आगे आता है आपके लिए ये बड़ी एक ट्रिकी पॉइंट मैंने पिक की है, बट हाँ इसको अगर आपने पकड़ लिया ना इस पॉइंट को, तो पक्की बात है आपकी हेल्प जरूर होगी एग्जाम में। क्या है, आजकल यूपीएससी एक ट्रेंड पकड़ चुकी है। वो ट्रेंड क्या है कि भाई इंडिविजुअल्स हो ना, उनके नाम को एक तरीके से ग्रुपिंग करके और फिर पूछना ये किससे संबंधित है। ध्यान से समझना कि इंडिविजुअल्स के नेम्स जो हैं उनको पिक किया और उनसे संबंधित जो ऑर्गेनाइजेशन है या कोई पॉलिटिकल पार्टी है या कोई भी टास्क उन्होंने साथ मिलकर के परफॉर्म की थी, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन। यहां पर आप देखो यहाँ हिंदू फीमेल स्कूल की अगर बात करें तो इससे रिलेटेड कौन इंडिविजुअल है, एक इंडिविजुअल पे क्वेश्चन आ गया। चलिए अब नेक्स्ट, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन या फिर मूवमेंट्स और इधर लीडर्स का नाम मैच आपको करना है, करेक्टली मैच है वो आपको आंसर में दे देना है। इसका मतलब अगेन वही ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल। इधर देखो लंबी लाइन है, शाहनवाज खान, प्रेम कुमार सहगल, गुरबा गुरबख्श सिंह ढिल्लों, ये किससे संबंधित हैं? इधर आपके पास में मूवमेंट्स या फिर पार्टी या कुछ ना कुछ ऑर्गेनाइजेशन का नाम है जिससे संबंधित ये लोग हैं। तो ये समझ रहे हैं आप बात को कि जो भी इंडिविजुअल्स इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पे हाईलाइटेड रहे हैं और जिन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया है, चाहे स्मॉल स्केल पे ही दिया हो, वो अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उनकी ग्रुपिंग आपको प्रॉपरली डेवलप कर लेनी है, जो कि मोर और लेस आपकी जो बुक्स है ना उनकी लास्ट में मिल जाती है, या फिर जो भी आप पढ़ो तो उनकी समरी के अंदर, जैसे स्पेक्ट्रम में समरी आती है तो वहां पर से आप ये पिक कर सकते हो कि हाँ भाई किस पर्टिकुलर मोमेंट से कौन कौन से इंडिविजुअल्स जुड़े हुए थे, उसको आप क्विकली रिवाइज कर दो। नो डाउट ये अपने आप में रटने का काम है और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है भाई, इसमें से इस तरीके के क्वेश्चन आने के चांसेस बन जाते हैं। सिमिलरली आप यहाँ पर देख लो, तीन नाम दे दिए, पूछ लिया कि गदर पार्टी से कौन सा एसोसिएटेड है। सिमिलरली यहाँ पर नाम दे दिए चार पांच आदमियों के, पूछ लिया कि किस पर्टिकुलर टास्क या, या फिर किस काम से एसोसिएटेड थे। तो कहने का मतलब इंडिविजुअल और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल ये अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट हो चुका है, चाहे वो कोई पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड हो या कोई टास्क या किसी ऑर्गेनाइजेशन से। तो ये ये चीज आपको ध्यान रख लेनी है, ये टॉपिक मेरे हिसाब से आपको कवर करना चाहिए। फिर आपका बहुत इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग पॉइंट आता है या पार्ट आता है, that is Indian national movement. देखो इंडियन नेशनल मूवमेंट की बात करें, जिसको इंडियन स्ट्रगल भी हम बोल दे देते हैं, तो इसमें मेजर जो पार्ट है वो आपका कब से स्टार्ट होता है, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस का कांग्रेस का 1885 में स्टैब्लिशमेंट हो गया। उसके बाद के जो डेवलपमेंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट है, और उसमें भी गांधी जी की एंट्री, ठीक है, गांधी की एंट्री 1915, उससे पहले का मूवमेंट क्या था, बाद का मूवमेंट क्या था, दोनों में गांधी जी की अप्रोच को आपको थोड़ा सा ध्यान से कवर अप कर लेना है। साथ ही साथ यहाँ पर जितने भी मूवमेंट्स थे, जैसे मान लो गांधी जी की लीडरशिप में देखें, यहाँ गांधी जी से पहले जैसे स्वदेशी मूवमेंट हुआ, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक और इनकी लीडरशिप में, ठीक है, वो आप देख सकते हो। इसके अलावा आपको यहाँ पर गांधी जी की लीडरशिप में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट मिल जाएगा, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट मिल गया, क्विट इंडिया मूवमेंट मिल गया, ये कई मूवमेंट्स हैं, इनके ऊपर सीधा क्वेश्चन। अब जैसे यहाँ पर इसी नेशनल मूवमेंट से संबंधित और भी डेवलपमेंट्स, जैसे क्रिप्स मिशन, ये क्विट इंडिया मूवमेंट के आसपास का है, right. Similarly Gandhi Irwin pact, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इससे संबंधित आप देखोगे कि आपने मॉक्स अगर लगाए होंगे तो आपने खुद ने देखा होगा, इस पे डेफिनेटली एक क्वेश्चन मिला होगा आपको, ठीक है। इसी तरीके से आप देख सकते हो quit India resolution, quit India movement, उससे संबंधित क्वेश्चन। तो कहने का मतलब आपका ये जो पॉइंट है इंडियन नेशनल मूवमेंट, इसको थोड़ा सा इन थीम्स के इर्द गिर्द देख लेना है कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स वहां पर देखने को मिले, नंबर वन। नंबर टू, ब्रिटिशर्स की तरफ से क्या अप्रोच वहां पर डेवलप की गई थी, ठीक है, या कोई कमीशन, कोई रेजोल्यूशन इंपॉर्टेंट, तो उनको इंक्लूड करते हुए आपको देख लेना है। तो इंडियन नेशनल मूवमेंट को भी आपको देख लेना है। ये वो पॉइंट्स मैं बता रहा हूं जिनमें से आपको डेफिनेटली एक से दो क्वेश्चंस मिल ही जाएंगे, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी छोड़ने वाली चीज नहीं है। फिर आ जाओ आपकी बुक जो है स्टैंडर्ड रेफरेंस बुक, उसमें आपने देखा होगा लास्ट में जो पेजेस होते हैं उसमें बुक्स, न्यूज़पेपर, मैगजीन, उनसे रिलेटेड इंडिविजुअल्स के नेम होते हैं, राइट। तो उनसे बेस्ड भी क्वेश्चन है, जैसे उलगुलन का क्वेश्चन है, किससे संबंधित है, कंटेक्स्ट भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। Writer, associated individuals plus context, ये सब इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर, तो इसको हमें बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। इसके अलावा यहाँ पर सॉन्ग कॉम्पोजिशन से भी रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, ठीक है, ये बुक आ गई, ये भी आ गई आपकी बुक। तो बुक्स और न्यूज़पेपर तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि इन पे तो बहुत बार यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछे हैं, तो एक ये टॉपिक आपका बिल्कुल भी नहीं छूटना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आगे चलें, फिर आता है आपका यूरोपियंस की एंट्री। ये वैसे टॉपिक मुझे शुरू में बताना था, but priority wise sequence set की है मैंने कि ये चीज़ तो आपको कंपल्सरीली कर ही लेनी है। मैं फिर से बता दूं कि जो सीक्वेंस हमेशा कभी भी कोई टॉपिक्स की अगर हम डिस्कस कर रहे हैं ना, तो मानो कि फर्स्ट पे अगर कोई टॉपिक है तो वो प्राइम है, वो तो होना ही चाहिए, समझ रहे हैं बात को, ये हमेशा दिमाग में सेट करके चलना। तो एंट्री ऑफ यूरोपियंस कब आए, किसने कहां पर अपनी कंपनी स्टैब्लिश की, कौन से साल की बात है, ठीक है, क्या उनकी क्रोनोलॉजी है। तो हिस्ट्री में देखो एक चीज तो आपको क्लियर है कि देखो फैक्ट्स तो हमें याद रखने होते हैं, पर फैक्ट्स को याद करना बड़ा आसान कब होता है, जब एक तो आपके पास में क्रोनोलॉजी हो। ये तो हिस्ट्री के एक्सपर्ट्स हैं वो भी बताते हैं कि भाई एक सीक्वेंस में आपको सेटअप डालना चाहिए और उसमें आपको फिर इवेंट्स पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। एक टाइमलाइन आपके पास हो और उसमें आपने इवेंट्स पे अगर नोटिस कर लिया और उसमें फिर आप फैक्ट्स को अगर मेमोराइज करोगे तो शायद वो ज़्यादा इजी गोइंग रहता है। तो ये चीज़ अगर आपने कर ली है तो बहुत बढ़िया, नहीं की है तो यूरोपियंस की एंट्री को एक बार डिस्क्रीट मैनर में आप देख सकते हो, क्योंकि इस पे बेस्ड क्वेश्चन आए हुए हैं कि कहाँ पर किसने क्या अप्रोच अपनाई थी इंडिया में अपनी एम्पायर को एक्सपेंड करने से रिलेटेड, राइट। इसके अलावा दो और टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। अगर आपके पास में टाइम कम है तो जो बता दिया वो तो करना है ही, और अगर थोड़ा सा और टाइम निकाल सको तो socio religious movement, reform movements, ठीक है, विवेकानंद जी का क्या कंट्रीब्यूशन है, ठीक है, राजा राम मोहन रॉय का क्या कंट्रीब्यूशन है, ऐसे पर्सनैलिटीज के बारे में भी हमें देख लेना है, क्योंकि ये पर्सनैलिटीज बहुत इंपॉर्टेंट है। और की पर्सनैलिटीज की बात करें तो जो लोग बहुत ज्यादा हाईलाइटेड रहते हैं, ठीक है, अगर जब भी हिस्ट्री पढ़ते हैं तब Modern History, तो महात्मा गांधी जी हो गए, एम के गांधी, इनके अलावा रविंद्रनाथ टैगोर, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, ऐसे आपको कम से कम सात से आठ नेम्स एक्सप्लिसिटली निकाल लेने हैं और उनमें बेस्ड आपको उनसे रिलेटेड इंफॉर्मेशन, जनरल इंफॉर्मेशन आपको गैदर कर लेनी है। क्योंकि एक बार ऐसा क्वेश्चन आया था कि स्टेटमेंट दे दिया तीन चार लाइनों का और उसमें आइडेंटिफाई करवाना था, उसमें आपको देखना होगा कि लाला लाजपत राय जो थे उनसे रिलेटेड वो क्वेश्चन था। वो क्या आप देखते हो कि जब आ, एक तरीके से आप कह सकते हो कि जब इनका एक गरम दल वाला जो कॉन्सेप्ट था ना कांग्रेस के स्प्लिट के बाद में, तो उस टाइम पर लाला लाजपत राय को देश छोड़ करके जाना पड़ा था। उसमें कुछ समय उन्होंने यूएसए में भी बिताया था। ये हिंट वहां पर हेल्प कर गया था एग्जाम में सॉल्व करने में। तो ऐसी चीजों को आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको आप अगर इंक्लूड करके चलोगे तो डेफिनेटली आपको मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री जो है उसमें हेल्प मिलेगी, इसमें कोई डाउट वाली चीज है ही नहीं। वेटेज हमने देख लिया, इकलौती मॉडर्न हिस्ट्री से भी नो नो क्वेश्चंस तक आए हुए हैं। तो ये पार्ट, ये जो मैंने टॉपिक्स, और अच्छा मेजरली पार्ट किससे आया हुआ है, ये जो टॉपिक्स हमने डिस्कस किए हैं इन्हीं में से, तो ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज जो है वो आप कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से और वीडियोस लेकर के आए जाएंगे आपके लिए, बिल्कुल भी मिस ना करें इन वीडियोस को, एक बार टू एक्स स्पीड पे देख करके आइडिया तो लगा लो, कम से कम छूट तो नहीं रहा है। ठीक है, thank you, thank you very much.